तो दोस्तों ये हमारा कैमरा है जो कि सिंगल कैमरा है, सिंगल डिवाइस है और ये वाईफाई से कनेक्ट होता है। तो ये देखिए इसमें एक इंटरनल मेमोरी भी लगता है और ये हमारा रीसेट बटन है, जिससे कि अगर कोई पहले से configure हो तो उसको दबा के हम रीसेट कर सकते हैं। और ये दोनों वाईफाई सिग्नल के लिए हैं। और देखिए ये कैसा लुक है हमारे कैमरे का। और ये हमारा चार्जिंग, चार्जिंग नहीं मतलब पावर पोर्ट है इसका, जिससे पावर केबल कनेक्टेड है। तो इसको मैं साइड में रख देता हूँ और बताता हूँ आपको इसका कॉन्फ़िगरेशन हमें कैसे करना होगा। तो इसके लिए हमें एक ऐप की ज़रूरत होगी, V380 ये ऐप है हमारा, जिसके थ्रू हमें कॉन्फ़िगरेशन करना होगा। तो इसके लिए आपको इस ऐप में अपना जीमेल आईडी से रजिस्टर कर लेना होगा। तो मैं कर चुका हूँ। तो ये देखिए ओपन करते ही हमारा डिवाइस यहाँ पे शो हो रहा है, क्योंकि मैंने अपना जो डिवाइस है कैमरा वो ऑन कर रखा है, तो यहाँ पे शो कर रहा है। तो इस पर क्लिक करके हम इसको ओके कर लेंगे, कनेक्ट कर लेंगे इसको ऐप के थ्रू। तो देखिए तो ये खुद ही जो ये नाम आ रहा है मेरे वाईफाई का आ रहा है और ये मेरे फ़ोन के थ्रू उठा रहा है डायरेक्ट, और पासवर्ड भी खुद ही उठा रहा है। तो इसको हमें कंफर्म कर देना है। अगर आपके केस में नहीं उठा रहा होगा तो आप पासवर्ड डाल सकते हो मैनुअली। और यहाँ पे ये बोल रहा है कि हमारे कैमरा का जो लोकल हॉटस्पॉट है उसके थ्रू आप फ़ोन को कनेक्ट कर लो, तभी ये configure हो पाएगा। तो हम उसके थ्रू configure करेंगे। तो उसके पहले अपना फ़ोन का आप डेटा ऑन कर लेना, क्योंकि वो ज़रूरी है नेट से कनेक्ट होने के लिए। तो ये देखिए अब मैं ओके करता हूँ। तो ओके करते ही ये फ़ोन को नए हॉटस्पॉट पे ले जाएगा कनेक्ट करने के लिए, जो कि हॉटस्पॉट वो उस कैमरे का रहेगा। तो कैमरे के साथ ये फ़ोन हमारा कनेक्ट हो जाएगा। तो देखिए ये ए पी, ए पी करके आता है ये, तो इसको हम कंफर्म कर देते हैं। तो ये देखिए हमारे वाईफाई कनेक्शन पे चला जाएगा और ये दूसरा जो बन के आएगा ये हमारे कैमरे का है, तो इसको हम कनेक्ट कर लेंगे और कोई पासवर्ड नहीं लगेगा यहाँ पे। तो ये कनेक्ट हो जाएगा, बट इंटरनेट नहीं रहेगा। तो ये इंटरनेट हमारे फ़ोन का जो डेटा है उससे उठाएगा। तो ये देखिए अब कनेक्शन शुरू हो जाएगा यहाँ पे, डिवाइस कनेक्टिंग। तो अभी डिवाइस जो हमारा है वो फ़ोन से कनेक्ट हो रहा है और फ़ोन से कनेक्ट होते ही फिर ये अपने इंटरनेट से जो वाईफाई का हमने दिया था आईडी पासवर्ड उससे कनेक्ट हो जाएगा ऑटोमेटिकली। तो ये प्रोसेस में थोड़ा टाइम लगता है। तो वीडियो आपको थोड़ा सा क्लियर नहीं दिख रहा होगा क्योंकि कैमरे की क्वालिटी सही नहीं है। तो देखिए अब यहाँ पे कनेक्शन हो गया है। तो यहाँ पे नाम लिखना है, आप Home Office या कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ मैनुअली लिख देता हूँ हाउस, HOUSE। तो चलिए अब इसको ओके कर देता हूँ। तो देखिए मेरा डिवाइस शो होने लगा यहाँ पे। तो अभी भी डिवाइस ऑफलाइन दिखा रहा है क्योंकि कुछ सेटिंग बाकी है। तो इस पर क्लिक करके हम सेटिंग पे जाएंगे तो ये बताएगा कि पासवर्ड सेट करने का वार्निंग आ रहा है। यहाँ पे देख लीजिए वार्निंग लिख के आ रहा है, शायद क्लियर नहीं दिख रहा है यहाँ पे कैमरे में, लेकिन वार्निंग लिख के आ रहा है। तो इस पर हम सेट पासवर्ड के लिए आ रहा है, तो पासवर्ड सेट करेंगे यहाँ पे। तो चलिए मैं पासवर्ड डाल लेता हूँ यहाँ पे। पासवर्ड डाल के फिर मैं दिखाता हूँ आपको।
तो ये देखिए पासवर्ड डल चुका है और फिर मैं इसको ओके करता हूँ यहाँ पे। तो फिर ये हमारा कनेक्शन शुरू हो जाएगा और ये सेटिंग के लिए आ गया। तो सेटिंग हमें कुछ चेंज नहीं करना है यहाँ पे, अगर आप चाहो तो कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे बैक कर लेता हूँ। तो देखिए मेरा लाइव आ गया है कैमरा। तो अब इस पर ओके करते ही हमारा कैमरा चल जाएगा बिल्कुल। तो देखिए हमारा कॉन्फ़िगरेशन डन हो चुका है यहाँ पे और कैमरा शो हो रहा है यहाँ पे और रिकॉर्डिंग भी स्टार्ट है इसकी। अगर आप चाहें तो इसकी रिकॉर्डिंग डायरेक्ट अपने फ़ोन में भी कर सकते हो, लेकिन उसके लिए डेटा ज़्यादा खर्च होगा और फ़ोन का स्टोरेज भी लेगा ये, चूँकि हम नहीं करते हैं, लेकिन अगर आप चाहें तो कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सेटिंग में, अगर आप यहाँ सेटिंग में इस रिकॉर्ड वाला बटन को दबाएंगे तो यहाँ से आप फ़ोन में ही डायरेक्ट रिकॉर्डिंग सेव कर सकते हैं, अपने इंटरनल फ़ोन की मेमोरी में सेव होगी ये। तो चलिए मैं इसको हटा देता हूँ क्योंकि फ़ोन में सेव करने का कोई फ़ायदा है नहीं। और तो और देख लीजिए आप, इसमें माइक का भी ऑप्शन है, इसके थ्रू आप बोलेंगे तो वो आवाज़ आएगा आपके कैमरे में। तो ये टू वे कनेक्शन है, आप इधर से बोलेंगे तो उधर आवाज़ आएगा, उधर से भी कोई बोलेगा तो इधर आएगा। आप कम्युनिकेशन भी कर सकते हैं इसमें। और भी सेटिंग्स है इसमें, लाइट कम ज़्यादा करने का, ब्राइटनेस का, कलर ब्लैक एंड वाइट कुछ भी कर सकते हो आप सेटिंग। और ये माइक स्पीकर का आवाज़ है वहाँ पे। और ये हमारा जो रेड कलर का दिख रहा है ये अलार्म साउंड है, इसको दबाते ही अलार्म बजता है, देख लीजिए। तो यही था आज का मेरा वीडियो, कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और कोई क्वेश्चन या क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो चलिए मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।